है category wise tier one examination में सीजीएल 2022 के, और आपका टारगेट स्कोर क्या होना चाहिए। फिर हम बात करेंगे सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटजी के बारे में, मैथ्स, जीके, इंग्लिश, रीजनिंग, और फाइनली हम बात करेंगे कि कितने मॉक्स आपको लगाने चाहिए, कितने मॉक्स सफिशिएंट। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, जब भी इस चैनल पर कोई वीडियो अपलोड होती है उसके एक घंटे तक मैं तुरंत आपके किसी भी डाउट या comment का रिप्लाई करता हूं। तो मेक श्योर आप इस चैनल को subscribe करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर दबा दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आइए देख लेते हैं एक बार कि SSC CGl 2022 में आपका सेफ स्कोर क्या हो सकता है और आपको कौन से स्कोर को टारगेट करना चाहिए। तो आप देखें कि सीजीएल 2021 में लगभग एक लाख चौदह हजार कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे और उस टाइम यूआर की कट ऑफ 130 गई थी, ओबीसी के 117, ईडब्ल्यूएस के 109, एससी के 94 और एसटी के 81। अब ये जो स्कोर्स हैं ये आपके नॉर्मलाइज स्कोर्स हैं, इसमें से इजीली आप हर कैटेगरी में से आप 10 मार्क्स माइनस कर दें तो अगर आप देखें रॉ स्कोर की अगर मैं बात करूं तो वो 120 मार्क्स ही रहेंगे यूआर कैटेगरी के लिए। इसी तरह ओबीसी कैटेगरी के लिए ये 107 मार्क्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए रॉ स्कोर। अब आइए देख लेते हैं कि सीजीएल 2022 में क्या सिनेरियो है। अगर 40,000 के आसपास सीट्स हैं तो आप मान के चल सकते हैं कि टीयर वन अप्रॉक्सीमेटली ढाई लाख से लेके तीन लाख कैंडिडेट्स जरूर क्वालिफाई करेंगे। तो उसके अकॉर्डिंग मैं बात करूं यूआर के लिए आप 105 से 110 अपना सेफ स्कोर मान सकते हैं, ओबीसी के लिए 100 टू 105, सेम फॉर ईडब्ल्यूएस, एससी के लिए 85 और 90 और एसटी के लिए 75 और 80। आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप अभी 75 भी स्कोर कर रहे हो मॉक्स में, 80 भी स्कोर कर रहे हो मॉक्स में, तो अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप अपना टारगेट स्कोर देख सकते हो और उसके अकॉर्डिंग आप प्रिपरेशन कर सकते हो। और जैसा कि आपने अभी समझा, अगर आप एक यूआर कैटेगरी के कैंडिडेट हो तो भी आपके लिए जो टारगेट स्कोर है वो 110 है, इससे ज़्यादा कट ऑफ क्रॉस नहीं करेगी। तो अगर आप एक बिगनर हैं तो आपका सबसे पहला फोकस होना चाहिए रीजनिंग सब्जेक्ट पे। रीजनिंग के पूरे सिलेबस को आप 10 दिनों के अंदर कंप्लीट कर सकते हैं और इसमें जो आप टारगेट स्कोर रख सकते हैं वो है 40 मार्क्स का। 40 मार्क्स एक इजीली अचीवेबल स्कोर है। बाकी के 70 मार्क्स आपको तीन सेक्शन से स्कोर करने पड़ेंगे। क्वांट और इंग्लिश में आप अपना एवरेज स्कोर 25 का लेके चल सकते हो और जनरल अवेयरनेस में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो आपके 10 से 20 मार्क्स आ जाएंगे। तो ओवरऑल आपके 110 मार्क्स पूरे हो गए। ये आपका टारगेट होना चाहिए एज अ बिगनर। अब बात कर लेते हैं मैथ सेक्शन की। मैथ सेक्शन में मैंने आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वेटेज वाइज यहाँ पे लिस्ट बना के दे दी है। आप देख सकते हैं अलजेब्रा के चार क्वेश्चन आते हैं, ज्योमेट्री के चार क्वेश्चन आते हैं और इसी तरह आप बाकी सभी चैप्टर्स के टॉपिक वाइज इंपॉर्टेंस देख सकते हैं। मैंने जिन टॉपिक्स को ग्रीन से हाईलाइट किया है आपका सिलेबस कवर होता है। तो टोटल टीयर टू के लिए 51% का सिलेबस आपका ऑलरेडी कवर हो जाएगा, जिससे आपको काफी हेल्प मिलेगी। तो जो भी के जीएस सेक्शन पढ़ो और एल्स आपको इसे ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। बट क्योंकि जीके जीएस सेक्शन अब टीयर टू का भी पार्ट है तो आपको थोड़ा बहुत तो इसे जरूर पढ़ना चाहिए। तो बिगनर के लिए मैं यही सजेस्ट करूंगा कि मैंने आपको यहाँ सब्जेक्ट वाइज इंपॉर्टेंट टॉपिक दे रखे हैं करंट अफेयर्स और स्टैटिक जीके में। फोर परसेंट है आपके टीयर वन के एग्जामिनेशन में। तो अगर आप एक बिगनर हो, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप idioms and phrases, one word substitution, sentence improvement, spot the error, narration और वॉइस, ये छह टॉपिक्स कर लो, इससे आपके अप्रोक्सीमेटली 10 क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे और आप एटलीस्ट 25 टू 30 मार्क्स इस सेक्शन में स्कोर कर पाओगे। इडियम्स एंड फ्रेजेस आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से लगाने हैं और इसके लिए आपको नीतू सिंह की वॉल्यूम वन आती है, एक बुक है ग्रामर की, उससे कंप्लीट करना है इसको और आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसमें भी जरूर लगाने हैं। तो अगर आप इन छह टॉपिक्स को ढंग से करते हो तो एग्जामिनेशन में आपके 25 प्लस मार्क्स फिक्स आ जाएंगे। अब देखते हैं।